नमस्कार दोस्तों, Pcs Guruji में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आपको बात जैसे पता ही है कि NCERT का एक सीरीज़ हम लेके चल रहे हैं जिसमें हम ANSWER WRITING PRACTICE करा रहे हैं। NCERT में वो पोर्शन जो मेंस में काफ़ी यूज़फुल है, pcs mains में, जिसमें जी एस वन हो, जी एस टू हो, जी एस थ्री, ऐसे चीज़ों को लेके चल रहे हैं। तो उसके ऊपर, अ, पिछले कई दिनों से लगातार मैं वीडियो भेज रहा था, वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ा रहे थे। और जब मैंने कल एक चैप्टर कंप्लीट किया, जिसमें फ्रेंच रेवोल्यूशन कंप्लीट किया, उसके बाद मैंने कुछ क्वेश्चंस दिए थे वहाँ पर, तो कुछ लोगों ने आंसर्स लिखे हैं, जिसमें से एक, अ, स्टूडेंट का मैं आंसर यहाँ पर डिस्कस करूँगा। आंसर कैसे लिखा जाना चाहिए, नंबर कैसे मिलते हैं, क्या किन चीज़ों पर ध्यान रखें, वो सब आज हम डिस्कस करेंगे। तो जो लोगों को ANSWER WRITING की समस्या होती है या बहुत ज़्यादा कंसर्न रहते हैं कि ANSWER WRITING कैसी होनी चाहिए, क्या करना चाहिए, आ, कैसा डिज़ाइन करना चाहिए, वो इस वीडियो को पूरा देखें अंत तक। लास्ट में मैं बता, ये बताऊंगा कितने नंबर किस चीज़ के लिए मिलते हैं, पूरा देखिएगा उसको, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो बनेगा, ठीक है। आ, बाकी स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आप भी NCERT का कोर्स करना चाहते हैं, एक हंड्रेड डेज़ का NCERT का ONLINE COURSE चल रहा है, जिसमें आपको वो पोर्शन जो कि pcs mains के लिए आता है, जैसे हिस्ट्री है, वर्ल्ड हिस्ट्री, इंडियन हिस्ट्री और पॉलिटी, इसकी हम ANSWER WRITING कराएंगे, मेंस के पॉइंट पर पढ़ाएंगे। और वो पोर्शन जो pcs प्री के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, जैसे ज्योग्राफी, साइंस, एनवायरनमेंट, इसको हम एमसीक्यूज कराएंगे, वीडियोस मिलेंगे, PDF मिलेंगे और इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेंगे। तो पूरा NCERT कवर कराया जाएगा, सौ दिन का है। जिन, जिन लोगों का pcs प्री की तैयारी थोड़ी बहुत हो चुकी है या जो दो हज़ार इक्कीस को टारगेट कर रहे हैं, वो इस कोर्स को जरूर करें, बहुत बहुत फ़ायदा मिलेगा। फीस जो है वो टू नाइन नाइन है और उना-, पुराने स्टूडेंट के लिए जो वन फोर नाइन नाइन है। आप मुझे 8317040152 पर कॉल कर सकते हैं। चलिए, बहुत देर हो गई दोस्तों। कल एक क्वेश्चन, आ, दिया था, थोड़ा सा प्रिंटिंग विंटिंग का दिक्कत रहेगा, समझ लीजिएगा इसको, ठीक है। फ्रांस की क्रांति के ऊपर सवाल था कि फ्रांस में क्रांति की शुरुआत किन परिस्थितियों में हुई थी। ये NCERT का क्वेश्चन है ये। और मान के चलिए कि आपका जो, जो मेंस है उसमें जीएस में वो, वो बहुत कुछ NCERT का बेस लेके चलते हैं, या तो डायरेक्टली NCERT क्वेश्चन उठा लेंगे आपको, या फिर थोड़ा बहुत उसमें अमेंडमेंट करके आपको दे देंगे। तो NCERT का क्वेश्चन को ढंग से, तो ये क्वेश्चन आसान सीधे होते हैं, क्वेश्चन की दिक्कत नहीं होती, आपके आंसर की क्वालिटी क्या हो सकती है इस, वो डिपेंड करता है, ठीक है। तो मैंने क्वेश्चन पूछा था कि फ्रांस में क्रांति की शुरुआत किन परिस्थितियों में हुई, ये सवाल है। और जो स्टूडेंट ने अपना आंसर लिखा है वो मैं पढ़ूंगा, दो पन्ने का आंसर है, वो पढ़ेंगे और बाद में डिस्कस करेंगे कि उन्होंने किस किस पैरामीटर में क्या किया, उन्होंने क्या पैरामीटर फुलफिल किया और क्या उन्होंने गलतियां की हैं, ठीक है। पहले पढ़ लेते हैं। इन्होंने स्टेटमेंट दिया कि मॉन्टेस्क्यू एक फिलोसफर है, ने स्पिरिट ऑफ द लॉ से, थोड़ा सा स्पेलिंग यहाँ पे दिक्कत हो रही है क्योंकि दिख ढंग से नहीं रहा है, रचना, अ, में सरकार के अंदर विधायिका, न्यायपालिका, कार्यपालिका के बीच, बीच विभाजन की बात कही है, सख्त विभाजन की बात कही है। मॉन्टेस्क्यू फिलोसफर जिन्होंने, इनको नहीं पता वो पुराने वीडियोस देख लें इसमें। तो उन्होंने एक स्टेटमेंट शुरू किया, शुरुआत की है जो कि बहुत अच्छा है। मैं हमेशा इस बात को प्रेफर करता हूँ कि आप इन स्टेटमेंट से स्टार्ट करो, तो आपके दिमाग में एक स्टेटमेंट हमेशा, कोटेशन, स्टेटमेंट, कुछ डेटा, कुछ ऐसी जो ना स्ट्राइक करना चाहिए आदमी का कि एग्जामिनर अरे वाह इसने तो बहुत अच्छी बात लिख दी है ना, एक ऐसा चीज़ से स्टार्ट कीजिए आप अपना। तो इन्होंने स्टार्ट करने की पूरी कोशिश की है, ठीक है। अच्छा, अब इन्होंने मॉन्स्टिक्यू का उन्होंने एग्जाम्पल ले लिया, फिर उन्होंने स्टार्ट किया फ्रांस की वर्ग व्यवस्था, वर्ग व्यवस्था को दर्शाता है। अब देखिए यहाँ दिक्कत क्या की इन्होंने, यहाँ पे दिक्कत उन्होंने ये की कि उन्होंने स्टेटमेंट तो दिया, लेकिन जो अपनी भाई स्टेटमेंट दे दिया आपने, अब आप कम से कम एक फ्लो तो बनाओ ना आप। भाई फ्लो क्या है, फ्लो होता है कि ऊपर स्टेटमेंट दिया, नीचे लिखो कि हाँ भाई जो फ्रांस की क्रांति हुई है वो आ, उसमें निम्न परिस्थितियाँ उत्तरदायी हैं या आ, इसके रिस्पॉन्सिबल हैं, इंग्लिश में लिखेंगे तो आप, ठीक है। तब आप शुरू कीजिए वन टू थ्री फोर। अब आपने स्टेटमेंट दिया, तुरंत आपने स्टार्ट कर दिया, आ, उसके अब पता नहीं लग रहा कि फ्लो नहीं आ पा रहा है। फ्लो बहुत मैटर करता है, एग्जामिनर को आपको फ्लो में लेकर जाना पड़ेगा। फ्लो अच्छा रहेगा तो एग्जामिनर को पढ़ने में मज़ा आएगा। तो यहाँ पर इन्होंने गलती की है कि ना फ्लो नहीं, फ्लो पे ध्यान नहीं दिया, तो अगली बार इनको फ्लो पे ध्यान देना है। लिखा क्या है, पूरी आबादी में नब्बे प्रतिशत किसान थे, लेकिन उन सबसे ज़्यादा वह किसान थे जिनके पास ज़मीन नहीं थी। सिक्सटी परसेंट कुलीन चर्च और अमीरों के अधिकार में थे। पादरियों को जन्म जन्म अधिकार या विशेष अधिकार प्राप्त थे, जिसके जिसमें राज्य को दिया जाने वाले करों में छूट, कुलीनों को भी विशेष अधिकार के रूप में कर वसूलना या अपने स्वामी के खेतों, घरों और सैन्य आदि करवाते थे। देखिए, ये बताना चाहती हैं कि जो आंसर कि उस समय फ्रांस जो है वो तीन स्टेट में डिवाइड था, तीन वर्ग में। पहला वर्ग था कुलीनों का, दूसरा वर्ग था आपका चर्च पादरियों का, तीसरा था किसानों का। लेकिन जो उन्होंने लिखा वो ढंग से फ्लो नहीं आ पाया, फ्लो में दिक्कत रही है इसके, ठीक है। बताना चाहते थे लेकिन ढंग से बता नहीं पाए, मुझे नहीं, एज ए एग्जामिनर मुझे मज़ा नहीं आया। तो कोशिश कीजिए कि आप जो भी बताना चाहते हो सीधे सवाल लैंग्वेज में लिखिए, बहुत ज़्यादा क्रिएटिव होने की जरूरत नहीं है, अगर नॉर्मल भी लिखेंगे तो भी फ़ायदा मिलेगा। यहाँ पर मुझे मज़ा नहीं आया इनको, ठीक है। फिर कर वसूलना, टैक्स की बात करते हैं। चर्च के लोग किसानों से टाइड एक तरह का टैक्स होता है, यह एक धार्मिक कर आ, कर के रूप में वसूलना ऊपर से इन्हें सरकार को भी देना पड़ता था। यह कर टाइड टाइल प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष कर के रूप में वसूलते थे। अप्रत्यक्ष नामक अप्रत्यक्ष नामक तंबाकू उपयोग की वस्तुओं पर लगाया जाता था। अप्रत्यक्ष टैक्स लिखना चाहिए था, यहाँ पे वर्ड मिस कर दिया उन्होंने। इस प्रकार वित्तीय कामकाज में सारा बोझ आम जन पर पड़ता था। यहाँ पर भी जो बताना चाहते हैं कि टैक्सेशन की बात करते हैं, आते हैं कि भाई जो टैक्स रखते थे वो सारा टैक्स स्टेट जो राज्य है, राज्य जो है वो किसानों से वसूलती थी, और फादर और जो जो पादरी और जो नोबल्स होते थे, ठीक है, अमीर होते थे, उनको टैक्सेशन में रियायत मिलती थी, ठीक है, वो टैक्स नहीं करते। छोटी सी बात को उन्होंने बहुत ही अच्छे शब्दों में नहीं इस्तेमाल किया। तो यहाँ पर फ्लो, बात सही करने की कोशिश कर रही है लेकिन फ्लो नहीं आ रहा है, समझ रहे हैं ना, पढ़ने में मज़ा नहीं आ रहा है। फिर आता है फ्रांस लुई सिक्सटीन के शासनकाल सन सेवेंटी नाइन सेवेंटी फोर में ब्रेम्बो राजवंश लुई सिक्सटीन फ्रांस की गद्दी पर आसीन हुआ और उस बात पर उसकी उसकी उस वक्त उसकी उम्र 20 साल की थी। उसका विवाह ऑस्ट्रिया की राजकुमारी मेरी एंटोनेटा के साथ हुआ। वह बहुत खराब सलाहकार थी। जब उसका राज्यारोहण हुआ तब उसने राज, राजकोष खाली पाया। उसे सैन्य रख रखरखाव, विशाल महल की देखरेख और उसकी शान शौकत के लिए धन की आवश्यकता थी। चलिए ठीक है, यहाँ पर दिखाया कि फिजूल खर्ची के बारे में बात कर रहे हैं कि लुई सिक्सटीन जो है फिजूल खर्ची बहुत करते थे, जो अपने जो पैलेसेस बनाते थे, बड़े बड़े चीज़ें बनाते, महल बनाते थे और उस पर बहुत ज़्यादा खर्चा होता था। चलिए ठीक है, अमेरिकी सेना, अमेरिका के युद्ध में सहायता। लुई सिक्सटीन में अमेरिका के तेरह उपनिवेशों को ब्रिटेनों से छुड़वाया और और युद्ध में सहायता की। ठीक है, दस क्या लिखा देखिए उन्होंने, दस अरब लिब्रे, लिब्रे जो होता है, लिब्रे होता है हमारा जो उस समय फ्रांस की एक करेंसी थी, का कर्ज हो गया। पहले से ही दो अरब का कर्ज सरकार से पहले ही था। ठीक है, जब सरकार के बीस प्रतिशत ब्याज दे मांग कर रहे थे जो दे रहे थे। यहाँ पर देखिए बहुत अच्छा बात सही लिखी है कि युद्ध हुआ, इससे कर्ज बढ़ गया फ्रांस के शासन के ऊपर, राजा के ऊपर। ठीक है, लगभग दो अरब लिवरे का हुआ था और जिन्होंने पैसे दिए थे वो पैसे की मांग कर रहे थे। तो वही बात है, लिखा पॉइंट से उठाया लेकिन लिखा सही नहीं है, फ्लो नहीं आया है। ठीक है, अच्छा अब देखते हैं आगे बढ़ते हैं। फिर लिखा प्राचीन राजतंत्र के पद का प्रयोग सामान्यतः 1789 के पहले फ्रांसीसी समाज और संस्थाओं के लिए था। पता नहीं क्या लिखा उन्होंने। जीवन में संघर्ष, सन 1715 में फ्रांस की जनसंख्या 2.3 करोड़ थी, या सन 1789 में बढ़कर 2.8 करोड़ हो गई, इसलिए अनाज के उत्पादन की तुलना में मांग में वृद्धि हुई है। चलिए, कहते जीवन संघर्ष में लगे महंगाई बढ़ गई। ठीक है, इस तरह से महंगाई बाद में फिर महंगाई का उठाया। कामगार मजदूर कारखाने के काम करने लगे, पर इसकी मजदूरी मालिक तय करता था। महंगाई बढ़ती गई मगर मजदूरों की मजदूरी उतनी रही, इस कारण से अमीर गरीब की खाई और चौड़ी हो गई। चलिए, प्राकृतिक आपदा क्या बोली, तब स्थिति और बदतर हो गई जब सूखा ओले के प्रकोप में फसल गिर गई और रोजी रोटी के लिए यह फ्रांस पूरी तरह से फेल हो गया। चलिए, आठवीं शताब्दी में नए वर्ग का उदय या मध्य वर्ग का था जो उन व रेशम के निर्यात करता था। यह वह समाज में समृद्ध व्यक्तियों को बेचता था जिससे काफ़ी धन अर्जित कर लिया जाता था। ठीक है, तीसरा स्टेट सौदागरों और निर्माताओं के अलावा प्रशासनिक सेवा सेवा वकील पेशेवर थे। यह सब पढ़े लिखे थे। इनका मानना था कि कि, कि समाज में किसी को जन्म विशेष अधिकार प्राप्त नहीं होना चाहिए। समाज में हर व्यक्ति को अपनी हैसियत के आधार पर अधिकार होने चाहिए। क्रांति की शुरुआत से स्टेट जर्नल के प्रस्ताव को अनुमोदन, क्या लिखा उन्होंने, पहले दूसरे स्टेट 300 प्रतिनिधि को बुलाया गया और तीसरे स्टेट के 600 प्रतिनिधि को बुलाया गया। जनरल के दिया गया, परंतु तीसरे स्टेट के प्रतिनिधियों ने विरोध किया। चलिए, व्यक्ति को मत देना चाहिए। तीसरे स्टेट की अपनी नेशनल असेंबली घोषित कर दी। शपथ के बाद जब सरकार ने कार्य के संविधान के अंकुश लगाने लगाया था। बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। देखिए क्या है, यहाँ पर क्रांति की शुरुआत तत्कालीन कारण, यहाँ पे तत्कालीन कारण होते जा सही होता। ठीक है, कुछ बातें और लिखी जा सकती थी।
वो दिक्कत कर रहा है। मैं चलिए आपको डिस्कस करते हैं। देखिए मैं मार्क्स के पैरामीटर की बात करता हूँ, मैं रेंज की बात करते हैं। रेंज अच्छी कवर की है, लेकिन मुझे लगता है कि वन जो मार्क्स हैं वो टू मार्क्स किया था कि दो मार्क्स के लिए रेंज के लिए क्या रेंज कवर की है, रेंज कवर की है, महंगाई की मुद्दे की बात की है, उन्होंने लुई सिक्सटीन के खर्चे, फिजूल खर्चे की बात की है, युद्ध, अमेरिका के युद्ध की खर्चे की बात की है, और मध्यम वर्गीय जो पैदा हुए उन्होंने थोड़ा डिमांड की, उन्होंने फिलोसफर्स को पढ़ा, उसकी बात की है। तो रेंज ठीक ठाक कवर की है। दो पॉइंट इसके हैं तो दो मार्क्स हैं तो वन पॉइंट फाइव है, मैं वन पॉइंट टू फाइव से वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव दे दिया, मैं ज़्यादा लिबरल मार्किंग की है। रेंज ठीक ठाक कवर की है। आ, थोड़ा सा फिलोसफर्स का इन्फ्लुएंस भी लिख सकते थे यहाँ पर, ठीक है। पुनर्जागरण जो हुआ, ठीक है, उसमें क्या वो रोल, वो भी थोड़ा सा लिखना चाहिए था, इसलिए मैंने आधा नंबर नहीं दिया। एक्यूरेसी की बात करते हैं, दो नंबर के एक्यूरेसी ठीक है, क्वेश्चंस जो पूछा गया उससे बहुत ज़्यादा भटके नहीं है। लास्ट का पैराग्राफ युद्ध की जो बात करते हैं ना, ये लास्ट का जो पैराग्राफ था क्रांति की शुरुआत और वो थोड़ा ठीक से लिखते तो ज़्यादा बेहतर होता। मुझे मज़ा नहीं आया क्रांति की शुरुआत का, जो थोड़ा सा और अच्छे तरीके से लिख सकते थे, ठीक है, तभी मैंने डेढ़ नंबर देने की कोशिश की है। प्रूफ की बात है, प्रूफ क्या होता है? देखिए प्रूफ मतलब कि आप जो बात कह रहे हो उसके पीछे कोई सॉलिड एविडेंस है कि नहीं है। उन्होंने मॉन्टेस्क्यू का एक उदाहरण लिया, ठीक है, कोटेशन के अंदर आ, कुछ और लोगों के उदाहरण लिए जा सकते थे, लेकिन फिर भी उन्होंने अमेरिका के युद्ध की बात की है और लुई सिक्सटीन के वगैरह की बात की है, ठीक है। चलिए और तो, तो मुझे लगता है कि पॉइंट सेवन फाइव ज़्यादा दे दिए, पॉइंट फाइव देना चाहिए था यहाँ पे, थोड़ा ज़्यादा हो गया। फ्लो की बात करते हैं, फ्लो बिल्कुल अच्छा नहीं है, मुझे मज़ा बिल्कुल नहीं आया। पॉइंट फाइव मैंने नंबर दे दिए हैं, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पर पॉइंट टू फाइव फ्लो में दिक्कत है, फ्लो में ही मसला है। थोड़ा नंबर नंबर ज़्यादा दे दिए हैं, मुझे अब एहसास हो रहा है कि मैंने नंबर ज़्यादा दिए हैं, लेकिन पॉइंट फाइव जीरो ज़्यादा है, मुझे पॉइंट टू फाइव देना चाहिए था, ठीक है। लैंग्वेज की बात करते हैं, लैंग्वेज एक नंबर का है, लेकिन लैंग्वेज ठीक है, जितने टेक्निकल वर्ड्स इस्तेमाल करना चाहिए थे इस्तेमाल किए, जो भी होते हैं, जैसे ये जनरल जनरल स्टेट हो गया, स्टेट हो गया या अमीर हो गए, ये सब ये वर्ड होते हैं ना, ये सब जो हर आंसर के एक एक, एक वोकेबलरी होती है, तो वो ठीक ठाक इस्तेमाल किया है। प्रेजेंटेशन एक नंबर का है, प्रेजेंटेशन ठीक है, आ, आ, एक पॉइंट पॉइंट्स में लिखा है, पॉइंट में लिखा है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। बाकी जो रिमार्क है इसमें देखिए समस्या क्या है, मसला क्या है इसके अंदर। इसमें मसला ये है कि देखिए जब आप लोग घर में आंसर लिखते हो ना तो सबसे दिक्कत ये होती है कि आप ओवर राइटिंग करते हो, ठीक है। आपको कुल मिलते आठ मिनट का समय मिलता है, आठ साढ़े आठ नौ मिनट का समय मिलता है, और उसमें आपको आंसर लिखना होता है। अब इन्होंने जो आंसर लिखा है घर में बैठ कर लिखा है, वो कम से कम पच्चीस मिनट लिए होंगे उनसे, ठीक है। मैंने कोई बोला नहीं, मैं कहा चलो पहली बार आंसर लिख रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। नंबर मैंने काट लिए, पॉइंट फाइव जीरो नंबर मैंने काटे हैं इसके अंदर से ओवर राइटिंग के। डेढ़ सौ वर्ड्स के वैसे भी आपको करना पड़ता है, तो डेढ़ सौ वर्ड्स में आपको आंसर लिखने पड़ते हैं। इन्होंने कम से कम तीन सौ साढ़े तीन सौ वर्ड्स का इस्तेमाल किया है। दो पन्ने का आंसर बहुत छोटा करके लिखा है। एक तो आपके पास टाइम नहीं होगा, दूसरे आपके पास जगह नहीं होगी, तो आपको जो भी लिखना होगा डेढ़ सौ वर्ड्स में लिखने होंगे आपको, ठीक है। तो इसके लिए मैंने मार्क्स काट दिए हैं, पाँच नंबर, आठ में से पाँच नंबर दिए, लेकिन मुझे लगता है साढ़े चार नंबर या चार नंबर मिलने चाहिए। थोड़ा फ्लो सही नहीं है और फ्लो नहीं है, सही है, थोड़ा सा एक्यूरेसी भी दाएँ बाएँ गई है। तो मेन फ्लो का मुझे लगता है कि पॉइंट टू फाइव नंबर ज़्यादा दे दिए मैंने, तो फ्लो का थोड़ा सा है, लैंग्वेज ठीक है, वो क्या भी ठीक है, प्रेजेंटेशन भी ठीक ठाक ही है। तो साढ़े चार के आसपास नंबर मिलने चाहिए थे, मैं फिर से लिखता हूँ, साढ़े चार नंबर नंबर मिलने चाहिए। आठ सौ में साढ़े चार नंबर ठीक है, पचपन परसेंट नंबर मिल रहे हैं आपको। बेहतर हो सकता था क्योंकि कंटेंट आपने लिखा था भाई ज़्यादा, साढ़े चार पाँच आराम से मिल सकते थे इसके अंदर, अगर आप थोड़ा सा दाएँ बाएँ ना भटकते और चीज़ों को करते। लेकिन फिर आप पहली बार लिखना है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। बाकी कुछ चीज़ें बात ध्यान देने वाली बात है कि जब भी आप आंसर लिखेंगे तो मान के चलिए कि आप जो आंसर लिखोगे वो वो रेंज में होना चाहिए। रेंज यानी कि शब्दों के रेंज में, दूसरा आपके टाइम के रेंज में। आप आठ नौ मिनट से ज़्यादा समय आप नहीं ले सकते, आप डेढ़ सौ वर्ड से ज़्यादा नहीं इस्तेमाल कर सकते। तो जो लिखिएगा रेंज करिएगा। अगर आप रेंज से बाहर जा रहे हैं, अगर आपने एक आंसर में बीस मिनट लगा दिए तो मान के चलिए कि दो आंसर आपके चले गए, ठीक है। तो अगर आप इसमें आधा नंबर एक्स्ट्रा गेन भी कर लोगे ना तो बाकी दो आंसर ना लिख पाने में आपको लॉस हो जाएगा। तो जो भी करना है आठ नौ मिनट के अंदर कर लीजिएगा इसके अंदर, ठीक है। बाकी तो ठीक है, प्रैक्टिस करते करते चीज़ें आ जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों कुछ ऐसा मैंने आपको मोटा मोटा आइडिया दे दिया है, उम्मीद करता हूँ आपको थोड़ा समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से आंसर लिखे जाते हैं। अ, बाकी जो लोग अभी तक अ, WRITING के लिए बहुत परेशान थे तो उनसे मेरी बात है कि अगर वो ये हंड्रेड डेज़ का कोर्स ज्वाइन कर लेते हैं NCERT वाला, जिससे जिसमें उनका पूरा MAINS का WRITING PRACTICE कराई जाएगी, जैसे आपने अभी एग्जांपल देख ही रहे हो, तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। फ़ीस ज़्यादा नहीं है, दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है, तीन महीने का कोर्स है लगभग सौ दिन का। और पुराने स्टूडेंट जो वीडियो देख रहे हैं तो वो भी ज्वाइन कर सकते हैं, उनके लिए पंद्रह सौ रुपये के लगभग फ़ीस है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, धन्यवाद।